दोस्तों ऐसे तो मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, लेकिन दो कमेंट के बारे में आज बात करूंगा जो वाकई में बहुत सब किसी जो भी फेसबुक के ऊपर एक्टिव होता है, जो फेसबुक से अर्निंग करना चाहता है, उनके दिमाग में दोस्तों ये दो कंफ्यूजन जरूर होते हैं। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ, जो कमेंट मेरे पास आया है यही आया है कि हम अपनी एक Facebook Profile से कितने PAGE बना सकते हैं और कितने पेजों को एक साथ रन कर सकते हैं। मेरे पास ये कमेंट्स कई बार आ चुके हैं, हालांकि इसके बारे में पहले बता चुका। तो फ्रेंड्स इसी से रिलेटेड ये वीडियो होने वाला है। मैं इसमें दो प्रॉब्लम कवर करूंगा और दूसरी प्रॉब्लम दोस्तों ये है, वो ये बोल रहे हैं कि अगर हम अपने फेसबुक PAGE के ऊपर Long Videos Upload करते हैं और अगर उसके साथ साथ Long Videos के साथ अगर हम Reels भी अपलोड करना स्टार्ट कर देंगे तो हमारे Long Videos पे Views कम तो नहीं हो जाएंगे। फ्रेंड्स काफ़ी नॉलेजेबल और बहुत छोटा ही वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों चलते हैं सीधे मोबाइल की स्क्रीन पे, मैं वन बाई वन आप लोगों को डिटेल से बताता हूँ इसमें एक्चुअली क्या होता है और क्या नहीं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
ये देखो दोस्तों, जैसे मैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे चलता हूँ और ये आपको दिख रहा होगा, मैं अपने Facebook Profile पे क्लिक किया है। सबसे पहले तो आपको एक चीज़ बता देता हूँ, अगर फेसबुक से अर्निंग करना चाहते हो तो ये देखो, जैसी प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक किया और ये थ्री डॉट, आप लोगों को पता होगा, जिनको नहीं पता उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए चीज़ बता देता हूँ। अगर Facebook Profile से अर्निंग करना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ पे टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड आपको करना पड़ेगा। मैंने किया हुआ है इसलिए टर्न ऑफ दिखाई दे रहा है। यही सबसे पहला होता है, अगर प्रोफाइल से अर्निंग करना होता है turn on professional mode on करके। अब फ्रेंड्स बैक चलते हैं। अब आपको एक कोने में थ्री डॉट दिख रहा होगा। अब मैं बताता हूँ एक प्रोफाइल से सक्सेसफुली कितने PAGE बना सकते हैं और कितने पेजों पे काम कर सकते हैं। ये देखो, जैसे ही उस पर क्लिक किया, ये बड़ी इजीली देख सकते हो, ये मेरी Facebook Profile का नाम है और ये बाकी जो भी आपको दिख रहे हैं ये तीन और चार PAGE है। तो बड़ी इजीली दोस्तों आप चार PAGE रन कर सकते हो एक ही प्रोफाइल से, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई भी इश्यू नहीं होगा। ये आप बड़ी इजीली देख सकते हो यहाँ पे। और अब फ्रेंड्स देखो, जे देखो इतने सारे मैंने पेजेस बनाए हुए हैं। अब मैं मान लो एक PAGE पे सेलेक्ट कर लिया किसी पे, उस पर स्विच होके बताता हूँ। और अब मैं दूसरी प्रॉब्लम के बारे में बात करूंगा। सबसे पहले तो आप चीज ये देख लो, मैं फेसबुक PAGE की बात कर रहा हूँ, फेसबुक PAGE पे आ चुका हूँ। इससे जो अर्निंग करते हैं हम कैसे करते हैं, ये आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, बड़ी इजीली आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोफेशनल डैशबोर्ड। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है और बहुत छोटा। ये देखो, जैसे ही प्रोफेशनल डैशबोर्ड पे क्लिक किया आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा मोनेटाइजेशन। ये मोनेटाइजेशन वहां turn on professional mode on करके भी हम वहां से देख सकते हैं, लगभग बराबर ही होते हैं। ये देखो stars, add on reels, bonuses, live ads, in stream ads, इस तरीके से। इसमें दोस्तों आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए चीज बता देता हूँ, इसमें आपको जो भी मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया दिख रहे हैं जितने भी है, ये स्टार्स, एड ऑन Reels और बोनसेस, ये मेनली Reels के लिए होता है। लेकिन जो Reels से मेन अर्निंग का होता है, जो मोनेटाइजेशन टूल, वो होता है एड ऑन Reels. और नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा इन स्ट्रीम एड। ये होता है दोस्तों Long Videos अगर आप अपलोड करोगे, ये इन स्ट्रीम एड से आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। ये स्टार, बोनसेस, ये ज्यादा कोई वो नहीं है। अब मैं बात कर लेता हूँ इस पे फेसबुक PAGE के ऊपर अगर आप Long Videos के साथ Reels Upload करते हो, इसके बारे में थोड़ी और बात करेंगे। सबसे पहले चीज तो ये देखो, नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा दोस्तों इनकी Reels की भी और आपके Long Videos की भी दोस्तों कैटेगरी बिल्कुल सेम होनी चाहिए। ये देखो जैसे ही सेटिंग्स पे क्लिक किया, ये PAGE सेटिंग्स, इसके बारे में थोड़ा और मैं बताऊंगा आप लोगों को। सबसे पहले तो ये देख लो आप कैटेगरी कैसे सेलेक्ट कर सकते हो अपने फेसबुक PAGE पे, आप जो भी कंटेंट अपलोड करते हो उस हिसाब से। ये प्राइवेसी का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, जैसे इस पे क्लिक करते हैं, हालांकि इसके बारे में पहले भी बता चुका हूं, मैं फिर दोबारा बता देता हूं क्योंकि मेरे पास कमेंट इस तरीके से आए। ये मैनेज your PAGE पे क्लिक किया और ये देखिए कैटेगरी आपको दिख रही होगी। मैंने यहाँ पे आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट सेलेक्ट की हुई। एक चीज और बता देता हूँ, अगर आप कॉपी पेस्ट पे काम करते हो या अपने ओरिजिनल कंटेंट अपलोड करते हो, जो भी कैटेगरी आपको चाहिए बड़ी इजीली यहाँ से आप जो लिखोगे आपके सामने आ जाएगी और अपने कंटेंट के हिसाब से बहुत आसानी से उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। ये देखो आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट एक होती है कैटेगरी, ये अगर आप मूवीज या एंटरटेनमेंट से रिलेटेड कोई वीडियो Reels Upload करते हो तो यहाँ से ये सेलेक्ट करनी आपको बहुत ज्यादा जरूरी है। फ्रेंड्स अब थोड़ी सी बात करते हैं, ये कैटेगरी होगी, आप बड़ी इजीली देख सकते हो आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट। ये मूवी की क्लिप, चाहे आपके फनी एक्शन सीन्स, आप कुछ भी अपलोड करते हो अपने फेसबुक PAGE पे, फ्रेंड्स ये कैटेगरी यहाँ से जरूर सेलेक्ट कर लेना। मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर आपको जो भी कंटेंट आप अपलोड करते हो बड़ी इजीली बस यहाँ पे आप सर्च कर देना, ये आपके सामने आ जाएंगे और उस हिसाब से आप यहाँ से कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। ये देखो जैसे मैंने बिजनेस के हिसाब से बता रहा हूँ, आपकी कोई शॉप है इस तरीके से प्रमोट करना चाहते हो तो जैसे ही बिजनेस लिखोगे, जो भी आप इसमें सर्च करना चाहो दोस्तों बहुत इजीली कर सकते हो। ये कैटेगरी लेकिन प्रॉपर सेलेक्ट करनी बहुत ज्यादा जरूरी होती है। अब मैं बात कर लेता हूँ इस दूसरी चीज के बारे में। देखो दोस्तों ये वाकई में आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियरी और होगी ये चीज अगर आप अपने फेसबुक PAGE पे Long Videos Upload करते हो और उसके साथ साथ अगर Reels भी अपलोड कर रहे हो तो ये आपके फेसबुक PAGE को ग्रो होने में आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। लेकिन इसमें एक ही चीज का ध्यान रखना है फ्रेंड्स, आपको जो जिस हिसाब से आप Long Videos Upload कर रहे हो, चाहे कॉमेडी के कर रहे हो तो उसके ऊपर कॉमेडी से रिलेटेड ही Reels Upload करना। अगर एक्शन सीन्स मूवीज के अपलोड कर रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, आप कहने का मतलब समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, सेम कंटेंट से रिलेटेड ही वो रील भी होनी चाहिए और वो लॉन्ग वीडियो भी, तो ही दोस्तों आपके फेसबुक PAGE को बहुत जल्दी से और अच्छी से ग्रोथ मिलेगी। तो इस चीज में यार कंफ्यूज बिल्कुल मत होना कि हम अगर फेसबुक PAGE पे Long Videos Upload करते हैं और उस पर अगर Reels भी अपलोड करना स्टार्ट कर देंगे तो Long Videos के व्यूज कम होना आना स्टार्ट हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। आपके फेसबुक PAGE को ग्रोथ होने में आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी। क्योंकि आपको भी एक चीज पता होगी, फेसबुक के ऊपर, फेसबुक PAGE के ऊपर जो Reels होती है उनकी रीच दोस्तों बहुत ज्यादा होती है। Reels के वायरल होने के चांसेस बहुत ज्यादा से ज्यादा होते हैं, क्योंकि Long Videos के मुकाबले Reels आपको पता है पंद्रह सेकंड, बीस सेकंड, तीस सेकंड की, तो इस तरीके से इनके वायरल होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं और फेसबुक भी Reels को दोस्तों ज्यादा रिकमेंड करता है। तो इस चीज में बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, बहुत आसानी से आप Long Videos के साथ Reels भी अपलोड कर सकते हो, इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बल्कि इससे आपको कुछ फायदा ही मिलेगा आपके फेसबुक PAGE को ग्रो होने में और उसके ऊपर सब्सक्राइबर बढ़ाने में। अब फ्रेंड्स जाते जाते यही कह रहा हूँ, अगर यार इस वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिला हो और आपको लगा हो मैंने कोई अच्छी चीज आप लोगों के साथ शेयर की है, यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। यार मेरे पास चाहे प्रॉब्लम छोटी हो चाहे बड़ी, अगर मेरे पास कमेंट आया मैं कोशिश करता हूं उनके कमेंट के थ्रू रिप्लाई करके उनकी प्रॉब्लम को सोल्व करने का।
या जैसे ही मेरे को टाइम मिलता है वीडियो बना के। दोस्तों आशा करता हूं आपको ये वीडियो से सीखने को मिला होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि मेरे इस चैनल पे, आपके इस चैनल पे हमेशा आपको अच्छे अच्छे कंटेंट देखने को मिलते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अच्छे वीडियो में, तब।